थम्भाचक में इण्डेन गैस लदा मालवाहक पेड़ से टक्कर होने के कारण बीच सड़क पर पलटा, चालक घायल। ब्रेक फेल होना बताया जा रहा घटना का कारण, बड़ी घटना टली। TISRI थाना क्षेत्र के थम्भाचक में शनिवार की सुबह इण्डेन गैस लदा एक मालवाहक सड़क किनारे स्थित पेड़ से टक्कर होने के कारण बीच सड़क पर ही पलट गया, जिससे मालवाहक में लदा गैस सिलेंडर भारी मात्रा में सड़क पर ही बिखर गया। घटना की वजह वाहन का ब्रेक फेल होना बताया जा रहा है। वहीं इस दुर्घटना में वाहन चालक कैलाश गंझू के हाथ की नस कट जाने की बात कही जा रही है, जिसे बेहतर इलाज के लिए गिरिडीह रेफर कर दिया गया है। घटना की सूचना मिलने पर TISRI थाना प्रभारी प्रदीप कुमार, एसआई अभिमन्यु परिहारी सदल बल व TISRI मुखिया किशोरी साव घटनास्थल पर पहुंचे। थाना प्रभारी प्रदीप कुमार ने लीक कर रहे गैस सिलेंडर को मौके से तुरंत हटाया, जिसके बाद घायल वाहन चालक को ऑटो में बिठाकर इलाज के लिए सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र TISRI भिजवाया गया। घटना के संबंध में बताया जाता है कि इण्डेन गैस लदा मालवाहक truck number J H zero nine A Y four eight four six Bokaro से TISRI के गढ़कुरा स्थित पुष्पा गैस एजेंसी जा रहा था। तभी थम्भाचक में सड़क किनारे स्थित महुआ के पेड़ से उक्त वाहन की टक्कर हो गई। टक्कर से असंतुलित होकर मालवाहक बीच सड़क पर ही पलट गया। वहीं चालक कैलाश गंझू ने बताया कि वाहन का ब्रेक फेल हो जाने के कारण सामने से आ रही ऑटो को बचाने के क्रम में पेड़ से टक्कर हो गई। घटना के बाद मौके पर स्थानीय लोगों सहित सड़क से गुजरने वाले लोगों की भारी भीड़ जुट गई।
कैलाशगंज।
कैसे घटना हो गया?
गाड़ी ब्रेक डाउन फेल हो गया था मारे ब्रेक टेंपो बचाने के चलते ना लास्ट में गाड़ी गाछ में मार के पलट दिया।
हाँ।